सर, जिस तरीके से अगर हॉर्टिकल्चर म्यूजियम की बात करें, रोज गार्डन पूरे विश्व में फेमस है, Chandigarh में ही नहीं। इसकी हालत को हम आपकी जुबानी जानेंगे कि इस तरीके की हालत क्यों बनी है, क्यों स्टोरेज बना दिया गया इसे।
अबाउट 800 वैरायटीज यहाँ रोजेस की हैं। ये म्यूजियम इसलिए बनाया गया था कि हम इसके अंदर कुछ फोटोग्राफ्स, कुछ ऐसी चीजें लगाएं जो रोजेस के साथ कंसर्निंग है और जो टूरिस्ट है उसको हम दिखा सकें कि भाई ये रोज हम लोग कैसे पौधा तैयार कर रहे हैं या ये फूल होने के बाद कैसा फूल आता है, क्योंकि 12 महीने तो रोज का फ्लावर रहता नहीं है। तो इस म्यूजियम में हमें दिखाने के लिए ये था कि हम दिखा पाएं। और 29 साल के बाद भी आज इसकी हालत ये देखिए कि यहाँ पे कोई भी फोटोग्राफ नहीं है। एक रोज फेस्टिवल होने के अलावा हम कुछ नहीं करते हैं यहाँ पे। इस म्यूजियम को हम चाहते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन दोबारा से इसको रिजुनोवेट करे।
सर, आप वजह क्या मानते हैं, क्योंकि काफी लोग यहाँ पर पहुँचते हैं, विदेशी सैलानियों की बात करें तो वो ज्यादातर संख्या में पहुंचते हैं, लेकिन स्टोरेज पूरा एरिया बनाया गया है, क्या प्रशासन के अधिकारी इसे देखने नहीं आते हैं कि इसे मेंटेन किया जाए?
ऐसा है, ये एडमिनिस्ट्रेशन से म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की तरफ आया, तो जब एडमिनिस्ट्रेशन से आया तो तब भी इसकी हालत ऐसी थी। तो हम ये चाहते हैं कि अगर वैसी हालत थी इसको और इम्प्रूव किया जाए और जो कमियां थी उसको हम ठीक करें।
सर, क्योंकि आप समाज सेवी हैं, आप हर वक्त देखते हैं कि इस तरीके की स्थिति यहाँ पर बनी है, तो कभी आपने इस चीज मुद्दे को लेकर आवाज उठानी चाहिए?
हमने तो मुद्दा ये है कि हमने तो ये भी कहा है कि अगर आप इसको मेंटेन नहीं कर सकते, आप हमारी एनजीओ जो ऑर्गेनिक शेयरिंग उसको दें, हम फ्री ऑफ कॉस्ट इसको मेंटेन कर देंगे। जो भी खर्चा आएगा 2-4 लाख रुपए हम अपनी जेब से इसको लगा देंगे। लेकिन ये म्यूजियम बेसिकली डिपार्टमेंट के लिए नहीं है, ये उन टूरिस्ट के लिए है जो यहाँ थोड़ी देर के लिए आते हैं, उनको पूरा साल का जो भाव है वो उसको उस समय थोड़ी देर में उसको मिल सके, उसके लिए म्यूजियम जरूरी होता है।
जी, धन्यवाद सर। ये थे राहुल महाजन जो समाज सेवी हैं Chandigarh के, और मेरे पीछे आप देखिए ये वो हॉर्टिकल्चर म्यूजियम है जिसकी हम बात कर रहे हैं, रोज गार्डन जो कि एशिया का बिगेस्ट गार्डन है। यहाँ पर जो हॉर्टिकल्चर ये म्यूजियम है, अंदर इसे स्टोरेज बना दिया गया है। जो चीजें यहाँ इसके अंदर रखनी चाहिए थी वो नहीं रखी गई है। तो ऐसे में नगर निगम की तरफ से जो जिस तरीके से मेंटेन यहाँ पर इस म्यूजियम को किया जाना था, वो म्यूजियम उस तरीके से मेंटेन नहीं किया गया है, जिसके चलते समाज सेवी अब कहने लगे हैं कि उन्हें ये म्यूजियम दे दिया जाए, वो अपने खर्चे पर इसकी देखरेख करेंगे और जिस तरीके से इसे मेंटेन किया जाना है उस तरीके से इसे मेंटेन करेंगे। कैमरामैन शरद के साथ Swaraj Express के लिए Chandigarh से ईशा ठाकुर।